दोस्तों शेयर करूंगा IRFC share की लेटेस्ट न्यूज़, साथ में शेयर करूंगा IRFC stock का चार्ट एनालिसिस, क्या स्टॉक को आपको BUY करना चाहिए। मेरे हिसाब से स्टॉक को अभी आपको BUY नहीं करना चाहिए, राइट। इसने एक अच्छा खासा ब्रेकडाउन दिया है। ब्रेकडाउन का मतलब होता है कि नीचे के लेवल्स आपको दिखा सकता है, ठीक है। और आपके साथ शेयर करूंगा एक ऐसी स्ट्रेटजी, अगर आप स्टॉक को BUY करना चाहते हो लॉन्ग टर्म के लिए, 2025 के लिए, 2030 के लिए, तो डेफिनेटली उस प्राइस में आने का वेट कीजिए, डेफिनेटली वहाँ आएगा, वहाँ आप स्टॉक को BUY करके होल्ड कर सकते हो, ठीक है। अब ये एक मल्टीबैगर स्टॉक बनेगा या नहीं बनेगा डिपेंड करता है कंपनी के प्रॉफिट्स में। लगातार कंपनी के जो लोन्स है बढ़ रहे हैं, आपको पता है कंपनी का काम लोन का ही है, तो वो बढ़ेंगे, वो नॉर्मल सी बात है, लेकिन फिर भी बहुत ज़्यादा ही बढ़ रहे हैं, है ना। छोड़ो वो तो बात की बात है, ठीक है। सबसे पहले अगर आप चैनल में नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल को दबाना ना भूलना, साथ में कमेंट करके बताना कि आपको वीडियो कैसा लगा। साथ में दोस्तों वीडियो को शेयर कर दो अभी के अभी फेसबुक में और ट्विटर, टेलीग्राम, व्हाट्सअप, ताकि आपका कोई दोस्त जो IRFC share को BUY करने की सोच रहा है तो उसको यह वाला वीडियो दिखा देना कि भाई स्टॉक को अभी BUY नहीं करना है। और एक मित्र ने हमें नीचे कमेंट में पूछा था, ठीक है, रावत जी ने, उन्हें बहुत क्लियर वर्डों में कहा था कि स्टॉक ना अच्छा खासा डिविडेंड दे रहा है फोर परसेंट के आसपास, एक रुपये के आसपास, तो मैं क्या स्टॉक को BUY कर लूँ। दोस्तों मार्केट में बहुत सारी ऐसी कंपनी जो आपको अच्छा खासा डिविडेंड दे रही है, तो यही स्टॉक क्यों चूज़ करना है डिविडेंड के लिए, ये मुझे समझ नहीं आता है, ठीक है। तो वो बात की बात है, ठीक है, वो बात एक डिविडेंड का, अगर आप चाहते हो कि मैं बेस्ट डिविडेंड स्टॉक्स आपको सिलेक्ट करके दूँ तो डेफिनेटली नीचे कमेंट करके बता सकते हो, मैं इसके ऊपर एक वीडियो बना दूंगा। अभी हम बात कर रहे हैं कि हम एक मैंने छोटी सी अनाउंसमेंट भी करनी है। अनाउंसमेंट दोस्तों इस प्रकार से है, हर संडे को क्लास होती है हमारे फेसबुक पेज में, फेसबुक पेज मतलब हमारे ये यूट्यूब चैनल पर एक प्राइवेट क्लास होती है। अगर आप उसको पार्टिसिपेट या भाग लेना चाहते हो तो इस वीडियो को फेसबुक में शेयर कर देना, ठीक है। शेयर करने के बाद हमारा इंस्टाग्राम चैनल है वी आर स्टॉक्स करके, वहाँ हमें टैग कर देना ताकि आपको वो लिंक मैं दे सकूँ जो क्लास का होगा। अभी तक तीन क्लास हो चुकी है, तो अगर आपको पार्टिसिपेट करना चौथी क्लास में डेफिनेटली वीडियो को शेयर कर देना। अब लेके चलता हूँ सबसे पहले स्टॉक का चार्ट की तरफ, ठीक है। प्रॉफिट भी दिखाऊंगा, प्रॉफिट बात की बात है। सबसे पहले मैं चार्ट दिखाता हूँ क्योंकि मुझे पसंद है स्टॉक का चार्ट, क्योंकि चार्ट हमें एकदम क्लियर पिक्चर दिखा देता है कि स्टॉक का आगे क्या हो सकता है, ठीक है। और शेयर करूंगा कि कब स्टॉक को BUY करना है स्ट्रैटेजी के साथ, ठीक है। ऐसे आंखें बंद करके नहीं शेयर करूंगा, और शेयर करूंगा इसकी लेटेस्ट खबर भी, ठीक है। तो बने रह सकते हो दोस्तों। देख सकते हो जो IRFC share है, लगातार जब से स्टॉक का आईपीओ आया हमें स्टॉक का एक चीज़ देखने को मिल रही है कि स्टॉक एक कंसोलिडेशन फेज में जा चुका था। और दोस्तों बोल देना चाहता हूँ, जो भी स्टॉक्स के हाल फिलहाल के दिनों में आईपीओ आया है, अगर आप आरवीएनएल देख सकते हो, एसबीआई कार्ड देख सकते हो, सभी स्टॉक्स अपने आईपीओ के जो हाई बनाया था उन्होंने, ठीक है, उसको टेस्ट करने के बाद नीचे गिरे। आपका आरवीएनएल भी आप देख सकते हो तीस रुपये का हाई बनाया था उसने आईपीओ के समय, और उस समय तीस रुपये के बाद स्टॉक बारह रुपये तक आया था, तो ऑलमोस्ट वो स्टॉक भी ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट तक करेक्ट हुआ था। तो बात को समझो, आरवीएनएल सेम है, रेलवे की कंपनी है वो भी, ठीक है, वो भी फिफ्टी परसेंट तक करेक्ट हुआ था और बारह रुपये का लो लगाने के बाद दोबारा रिकवर करके तीस रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है, ठीक है। तो बारह रुपये और समझ सकते हो, तो फिफ्टी परसेंट आप मान के चलो हाई से ये करेक्ट हो सकता है। एक तो ये चीज़ है, बहुत सिंपल है। सत्ताईस रुपये अभी हाई था और इक्कीस रुपये का अभी प्राइस चल रहा है, तो मान लो कि स्टॉक सोलह रुपये के आसपास तो आ सकता है। उस उस स्ट्रेटजी से। लेकिन मैं आपके साथ शेयर करता हूँ सिंपल सी स्ट्रेटजी। अगर आप चार्ट को देखोगे ढंग से दोस्तों, तो एक मैंने ये ट्रेंड लाइन ड्रॉ करी है। जैसे स्टॉक का ये देख सकते हो दोस्तों, ये अगर आपने देखा होगा, नोटिस किया होगा, इसके नीचे इसने क्लोज करा, लगातार स्टॉक आपका नीचे की तरफ गिर रहा है। दोस्तों मैंने बहुत सिंपल तरीका अपना रखा, एक स्ट्रेटजी अप्लाई करी है, उसको बोलते हैं नाइन मूविंग एवरेज की स्ट्रेटजी। ये लाल कलर का जो आपको दिख रहा है ये लाइन, ये है nine moving average closing basis में। और दोस्तों अगर आप ध्यान से देखोगे, ये स्टॉक अभी तक एक भी, और ये जो मैंने कैंडल खोल रखा है ये हैकनसी जापानीज कैंडलस्टिक पैटर्न है, एक भी ग्रीन कैंडल नहीं बना है। और साथ में दोस्तों ध्यान वाले देने वाली बात है, ये स्टॉक नाइन मूविंग एवरेज के नीचे सपोर्ट लेके, ठीक है, रेजिस्टेंस लेके लगातार गिर रहा है। अगर नीचे गिर रहा है तो सपोर्ट आप बोल सकते हो नीचे की तरफ के लिए, ठीक है, लगातार नीचे के लेवल्स आपको दिखा रहा है। दोस्तों हमें अब करना क्या है, हमें बहुत सिंपल है, आपको करना क्या है, जब तक ये स्टॉक दोबारा से नाइन मूविंग एवरेज के ऊपर क्लोज नहीं कर देता वॉल्यूम के साथ, स्टॉक को आप बाय मत करना, ठीक है। जब तक ये स्टॉक नाइन मूविंग एवरेज के नीचे है, आप स्टॉक को बाय मत करना लॉन्ग टर्म के लिए। बहुत सारे लोग मुझे पता है इस स्टॉक को बहुत दिल से दिल से बाय करना चाहते हैं IRFC share को। तो अगर आपको स्टॉक को बाय करना तो भाई डेफिनेटली जब स्टॉक नाइन मूविंग एवरेज के ऊपर क्लोज करेगा, आप स्टॉक को बाय करके चल सकते हो। दोस्तों बोल देना चाहता हूँ, अब से ये स्टॉक में मैं स्टॉक को रडार में रखने वाला हूँ। हर महीने या हफ्ते जो भी स्टॉक में खबर होगी मैं आपके साथ शेयर करूँगा सबसे पहले इस चैनल पे। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और बेल को दबाना ना भूलना। मैं भी स्टॉक में शायद इन्वेस्टमेंट अब करूँगा, क्योंकि स्टॉक का जो प्राइस है काफ़ी अच्छे लेवल्स में आ चुका है, बाईस रुपये। अगर स्टॉक मुझे सोलह रुपये के लेवल्स में मिलता है तो डेफिनेटली भैया सोने में सुहागा हो जाएगा। और जब स्टॉक में एक पैटर्न बनेगा, अभी तो पैटर्न नहीं बन रहा है, ठीक है, जिस दिन वो पैटर्न बनेगा वीडियो के माध्यम से आपको अपडेट कर दूंगा, आप वो वीडियो देख लेना। इसलिए भैया मुझे टेलीग्राम, इंस्टाग्राम सब जगह फॉलो कर लो, आपको मैं अपडेट कर दूंगा कि कौन सा बेस्ट एंट्री प्राइस है। फिर भी मैंने आपके सिंप्लिसिटी के लिए मैंने बतला दिया, जब स्टॉक नाइन मूविंग एवरेज के ऊपर क्लोज करे आप स्टॉक को आंखें बंद करके बाय कर लेना और वॉल्यूम के साथ करें, ठीक है, तो आप बाय कर सकते हो लॉन्ग टर्म के लिए। बाकी अगर बात करता हूँ दोस्तों मंथली कैंडल की, दोस्तों आप देख सकते हो मंथली कैंडल हमें ये कहने का प्रयास कर रहा है कि भाई ब्रेक स्टॉक का वॉल्यूम के साथ ब्रेकडाउन हुआ है, नीचे आप देख सकते हो, ठीक है, चार महीने का कैंडल स्टिक पैटर्न है दोस्तों, देख सकते हो इसका लो ब्रेक हुआ वॉल्यूम के साथ, इसका लो ब्रेक हुआ वॉल्यूम के साथ। लेकिन दोस्तों अब जो ये कैंडल गिर रहा है, ठीक है, अभी मात्र आपका दस दिन हुए इस महीने के, अभी इसका वॉल्यूम बहुत कम है, बहुत कम, देखते ही वॉल्यूम बढ़ता है घटता है, ठीक है। मेरे हिसाब से वॉल्यूम अब घटेगा ही, क्योंकि सोलह रुपये के आसपास ही ये स्टॉक जा सकता है, ठीक है। मैंने आपको रीज़न बता दिया, क्योंकि कोई भी जो स्टॉक आईपीओ के, के बाद, ठीक है, आईपीओ के हाई लगाने के बाद गिरा है, वो ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट तक करेक्ट हुआ। अभी आपको दिखाऊंगा आरवीएन शेयर का भी चार्ट भी, ठीक है। तो भाई मेरे हिसाब से स्टॉक को आपको बाय कब करना सोलह रुपये के आसपास, और दूसरा चाहे नाइन मूविंग एवरेज के ऊपर क्लोज कर दे, ठीक है। आपको समझ आ गया होगा आपको कब बाय करना है। अब बात करते हैं कंपनी के प्रॉफिट एंड लॉस की तरफ कि भैया कंपनी के प्रॉफिट कैसे, लॉस कैसे, एक बार वो भी तो देख लो, ठीक है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ दोस्तों, देख सकते हो कंपनी का पूरा नाम Indian railway finance corporation limited है, ठीक है। बात करते हैं एनएससी बीएसई दोनों में लिस्टेड कंपनी है, ऑलमोस्ट अट्ठाईस हज़ार करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है, करंट प्राइस बाईस चल रहा है, ठीक है। और बुक वैल्यू के हिसाब से उसी उसी रेट में आपको मिल रहा है। और अगर बात करते हैं डिविडेंड यील्ड तो काफ़ी बढ़िया है, फोर परसेंट के आसपास, ठीक है। फेस वैल्यू भी कंपनी की काफ़ी बढ़िया है, ठीक। और दोस्तों कंपनी अपने बुक से काफ़ी सस्ते में मिल रही है, बहुत बढ़िया। कंपनी आपको अच्छा डिविडेंड दे रही है, वो भी बहुत बढ़िया। कंपनी के पास लाइबिलिटीज़ ज़्यादा है, जैसे मैंने आपको कहा, चलो ठीक है वो तो है ना। अगर बात करते हैं कंपनी के रिजल्ट्स की तो मैं आपको दिखाता हूँ सीधा कंपनी के year on year basis results में, ठीक है। अभी के रिजल्ट्स मेरे ख्याल से क्वार्टरली आए नहीं होंगे, दिसंबर के आ रखे हैं, एक बार दिसंबर के देख लेते हैं कैसी है। तो उनतालीस करोड़ के आसपास की सेल है, ठीक है। कंपनी का नेट इनकम भी लगातार बढ़ रहा है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। अब जो अभी इस क्वार्टर के प्रॉफिट आएंगे क्यू वन के, तो डेफिनेटली वो देखने लायक होंगे, ठीक है। बात करते हैं अगर ईयर ऑन ईयर बेसिस में तो लगातार सेल्स में एक अच्छी खासी इंक्रीमेंट आ रहा है, तो बहुत बढ़िया है। अगर बात करते हैं कंपनी का आपका नेट इनकम की, आप देख सकते हो नेट इनकम भी कंपनी का लगातार बढ़ रहा है, ठीक ठाक है, मतलब स्टॉक तो बहुत ठीक लग रहा है प्रॉफिट के हिसाब से, ठीक है। लेकिन अभी जो क्यू वन के रिजल्ट्स आएंगे वो हमें डिसाइड करना पड़ेगा कि स्टॉक में क्या हो सकता है। लेकिन जो मैंने आपको स्ट्रेटजी बताई है, ठीक है, ये तो देखो दोस्तों जब आने होंगे ना तो शायद आपको शायद मौका नहीं मिलेगा बाय करने का। तो भाई आप सिंपल है, जो स्ट्रेटजी मैंने आपको बोली नाइन मूविंग एवरेज की, वो अप्लाई कर लेना। आपको एक दिन पहले क्या चार दिन पहले पता चल जाएगा स्टॉक में क्या होने वाला है। अगर बात करते हैं प्रमोटर की होल्डिंग की तो मैं आपको वो भी दिखा देता हूँ। साथ में पहले एक बार देख लो, रिजर्व कंपनी के पास रिजर्व बहुत कम है यार, बहुत कम है, उन्नीस हज़ार करोड़ के आसपास है। लाइबिलिटी लगातार बढ़ा रहा है अपने खुद की पर्सनल ग्रोथ के लिए, ठीक है। बिजनेस इसका इसके ऊपर ही चलता है, ठीक है। चलो अगर बात करते हैं कंपनी में किस किस का पैसा लगा तो वो भी एक बार देख लो। माइनस टू करोड़ के आसपास का इसके पास कैश फ्लो है। तो आपको उसके एक बार शेयर होल्डिंग पैटर्न दिखा देता हूँ। तो दोस्तों देख सकते हो, मैंने देख सकते हो स्क्रीन में ऑलमोस्ट जो उसके प्रमोटर एटी सेवन परसेंट के आसपास इंडियन प्रमोटर्स है, इसके मालिक मतलब आप बोल सकते हो गवर्नमेंट कंपनी है, तो डेफिनेटली इसका डेफिनेटली फ्यूचर में एक ओ एफ एस इसका आ सकता है, तो डेफिनेटली इसका ओ एफ एस तो आएगा। देख सकते हो जिसमें पैसा लगा म्यूचुअल फंड के भी दो परसेंट के आसपास की होल्डिंग है और आपके एफ I I की भी टू परसेंट के आसपास की होल्डिंग है। साथ में दोस्तों जो जनरल पब्लिक है, रिटेल इन्वेस्टर है, उनकी होल्डिंग भी छः परसेंट के आसपास निकल के आती है। तो डेफिनेटली दोस्तों आप बोल सकते हो कि मिक्स इसमें इन्वेस्टमेंट हो रखी है सभी की। लेकिन दोस्तों इसमें जो इसका ओ एफ एस है बहुत जल्द मुझे लगता है आएगा। अब वो देखते हैं कब आएगा। जैसे आपको पता है आर वी एन एल का लास्ट मंथ आया था, ठीक है, तो इसका भी डेफिनेटली एक बार ओ एफ एस आएगा। तो दोस्तों अगर बात करता हूँ I R F S C की LATEST NEWS की, दोस्तों देख सकते हो जो लेटेस्ट स्टॉक की खबर थी वो दोस्तों ये थी, ये दोबारा से फंड रेज करने की सोच रही है और इशू कर रही है बॉन्ड्स। तो डेफिनेटली दोस्तों ये एक नेगेटिव स्टॉक के लिए खबर थी। भैया परसों इसका आईपीओ आया है, ठीक है, और आईपीओ आया जिस प्राइस के आसपास ट्रेड कर रहा था, और जब से ये खबर आई है स्टॉक की लंका लगी हुई है, स्टॉक नीचे गिरने लगा। तो डेफिनेटली यार एक ही आप बोल सकते हो कि आईपीओ तो आया ही आया, और आईपीओ आने के बाद भी अपना फंड रेज करने की सोच रहे हैं, तो डेफिनेटली फंड रेज क्यों किया जाता है आपको पता ही है, पता नहीं हो सकता नहीं है। तो डेफिनेटली भाई इस स्टॉक को आप ध्यान में रखो। मैंने आपको बता दिया स्ट्रेटजी, जब स्टॉक आपका नाइन मूविंग एवरेज के ऊपर जाएगा आप स्टॉक को बाय करके चल सकते हो IRFC stock को, ठीक है। और डेफिनेटली भाई मुझे लगता है स्टॉक सोलह रुपये के टारगेट आपको दिखा सकता है। क्यों दिखा सकता है उसका मैं आपको दिखाता हूँ रीज़न आपको एक सेकंड। दोस्तों आप देख सकते हो ये दूसरा स्टॉक है आपका आर शेयर का, ठीक है, हमारा रेलवे कंपनी है ये भी। तो अगर देख सकते हो स्टॉक का मैं आपको दिखाता हूँ, जब आईपीओ लॉन्च हुआ था इसका डेढ़ साल पहले, और आपको दिख रहा होगा दोस्तों, देख सकते हो स्टॉक का ऑलमोस्ट सत्ताईस रुपये के आसपास ही आया था और सत्ताईस रुपये के आसपास घूम रहा था, ठीक है। और दोस्तों देख सकते हो ऑलमोस्ट अपने प्राइस से ही ऑलमोस्ट टॉप से सत्ताईस रुपये तीस रुपये का हाई था, ऑलमोस्ट दो हज़ार बीस के आसपास बारह रुपये का इसने लो लगाया था। तो भाई डेफिनेटली इसी वजह से मैं कह रहा हूँ जो भी स्टॉक्स का आईपीओ अभी आ रहे हैं वो हाई लगाने के बाद गिरते ही गिरते हैं। एसबीआई कार्ड का देख लो, वो भी गिरा था, गिरा वो भी वो स्टॉक भी बहुत नीचे के लेवल पर दिखाया था आपको, ठीक है। तो डेफिनेटली भाई ये भी स्टॉक आपका ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट के आसपास करेक्ट हुआ है। रेलवे की कंपनी थी और वो भी जिसकी स्टॉक की मैं बात कर रहा हूँ IRFC की, वो भी एक रेलवे कंपनी है। डेफिनेटली भैया सोलह सत्रह रुपये के आसपास अगर दिखता है तो आप बाय करके चल सकते हो। लेकिन हाँ, अगर आपको, आपको जो नाइन मूविंग एवरेज की स्ट्रेटजी मैंने बताई है उसके हिसाब से अगर आपको मिलती है तो डेफिनेटली आप स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करके भूल सकती हो। डेफिनेटली आपको मल्टीबैगर रिटर्न देके जा सकता है फ्यूचर में, डिपेंड करता है कि कंपनी के फ्यूचर्स के रिजल्ट्स कहते कैसे आते हैं, तो उसको ध्यान देने वाली बात है, ठीक है भाई। इस वीडियो में इतना ही।
आशा करता हूँ आपको समझ आएगा कि IRFC share को आपको अभी बाय क्यों नहीं करना है, और साथ में जो उसकी लेटेस्ट न्यूज़ थी मैंने आपको बता दिया उसके नेगेटिव
न्यूज़ ही है स्टॉक के लिए, इसलिए स्टॉक का प्राइस लगातार गिर रहा है। और मैंने IRFC share analysis की एक स्ट्रेटजी शेयर करी मूविंग।
आपके साथ नाइन मूविंग एवरेज की, उसको अप्लाई कर लो, जब वो होगा तो आप स्टॉक को बाय करके चल सकते हो। अगर अच्छा डिविडेंड यील्ड दे रहा है कंपनी, इसका मतलब ये नहीं कि आप लॉन्ग टर्म के लिए स्टॉक को होल्ड करोगे। कभी कभार दोस्तों क्या होता है, सौ रुपये के आसपास ट्रेड करता हूँ स्टॉक, सौ रुपये से दस रुपये आ जाता है, तब भी वो अच्छा खासा डिविडेंड दे रहा होता है। लेकिन दोस्तों फ़ायदा क्या, आपकी जो वर्थ है वो भी तो नाइन्टी परसेंट के आसपास इरोड हो गई ना, तो बात को समझो, ठीक है। डिविडेंड ही मैटर नहीं करता है, ये भी मैटर करता है कि डिविडेंड भी कंपनी दे, साथ में कंपनी का प्राइस लगातार ऊपर भी जाए, ठीक है। अगर आप चाहते हो कि बेस्ट डिविडेंड स्टॉक्स मैं बनाऊँ तो नीचे कमेंट कर दो, डेफिनेटली नेक्स्ट वीडियो में बना दूंगा। चलो बाय बाय।